स्टूडेंट आज जो है हम Nitrogen Cycle डिस्कस करेंगे। ये जो आपका चैप्टर है क्लास एट का microorganism friend and foe, ये उसका लास्ट टॉपिक है। ओके स्टूडेंट, जो स्टूडेंट्स ये मेरी वीडियो आज फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, इससे पहले की जो टॉपिक है इस चैप्टर से रिलेटेड उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं, तभी आपको ये वीडियो जो है अच्छे से क्लियर समझ में आएगी। सो गाइस let's start. ठीक है, सो गाइस आज जो है हम Nitrogen Cycle डिस्कस करने से पहले हम देखते हैं कि Nitrogen Fixation क्या होता है। ठीक है स्टूडेंट, सो नाइट्रोजन जो है हमारा जो एटमॉस्फेयर है, ठीक है, उसमें नाइट्रोजन कितना परसेंट मिलता है स्टूडेंट्स, ये मुझे आप जो है स्टूडेंट मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि कितना जो है नाइट्रोजन जो है हमारे एटमॉस्फेयर में कितना परसेंट जो है प्रेजेंट होता है। ठीक है, सो स्टूडेंट नाइट्रोजन, ठीक है, सो ये जो नाइट्रोजन है हमारे एटमॉस्फेयर में ये हमें एन टू के फॉर्म में मिलता है। ओके, सो स्टूडेंट अब आप मुझे ये बताइए कमेंट बॉक्स में लिख के कि ये जो नाइट्रोजन है ये कितना परसेंट जो है हमारे एटमॉस्फेयर में अवेलेबल होता है। ठीक है, आप ये मुझे जो है कमेंट करके बताइए। सो ये जो नाइट्रोजन है ये वेरी नेसेसरी होता है फॉर प्लांट्स के लिए, ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है। ठीक है, सो जो ये नाइट्रोजन है ये प्लांट्स को कैसे अवेलेबल होता है, नेचुरली जो है ये प्लांट्स को कैसे मिलेगा? सो प्लांट्स को जो ये नेचुरली कैसे मिलता है, that is due to the nitrogen fixation. ठीक है, सो प्लांट्स को ये कैसे मिलता है, due to the nitrogen fixation. So अब आप बोलेंगे कि Nitrogen Fixation होता क्या है? So students nitrogen fixation means nitrogen को ट्रैप करना। ठीक है, नाइट्रोजन को ट्रैप करना। अब ये जो प्लांट्स हैं ये नाइट्रोजन को अपने आप तो ट्रैप कर नहीं सकते हैं, तो इन्हें ट्रैप करता कौन है? नेक्स्ट हमारा एक क्वेश्चन आता है। सो, ये जो नाइट्रोजन है इसको ट्रैप करता कौन है? हमारा एक बैक्टीरिया, ठीक है, जिसका नाम है राइबोजियम। तो ये जो राइबोसोम है ये जो है बैक्टीरिया ये नाइट्रोजन को फिक्स करता है। ठीक है, जो अब ये राइब-, rhizobium bacteria मिलता कहाँ है? ठीक है, तो ये जो राइबोसोम बैक्टीरिया है हमारा रूट नोड्यूल्स में मिलता है। ठीक, तो रूट नोड्यूल्स में मिलता है, तो रूट नोड्यूल्स किसके रूट नोड्यूल्स में मिलता है? क्या सभी प्लांट्स के रूट नोड्यूल्स में मिलता है? आप बोलेंगे जी नहीं, ये लेग्यूमिनियस जो प्लांट्स हैं, ठीक है, जैसे आप इमेज में देख रहे हैं, ये जो है लेग्यू-, लेग्यूमिनस प्लांट्स है, इसके रूट नोड्यूल्स में ये जो है बैक्टीरिया राइबोसोम मिलता है। ठीक है, सो स्टूडेंट, इसमें हमारा नेक्स्ट पॉइंट है nitrogen get fix through action of lightning. ठीक है, सो लाइटनिंग के थ्रू भी Nitrogen Fixation कैसे होता है? ओके स्टूडेंट, सो क्या होता है जब बारिश होती है, ठीक है, बारिश जब होगी तो बारिश कैसे होती है? बारिश जब होती है तो हमारी लाइटनिंग भी होती है एंड थंडरिंग भी होती है। ठीक है, तो जब ये लाइटनिंग और थंडरिंग होती है तो उससे क्या होता है, जो नाइट्रोजन है, ठीक है, हमारे एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन है जो एन टू के फॉर्म में है, ठीक, ये जो है ब्रेक हो जाता है। ये क्या होता है, ये ब्रेक हो जाता है एन और एन एटम में। ठीक, अब ये एन और एटम, एन और एन और एन एटम में ब्रेक होके ये जो है ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो जाता है। ठीक, अब ये एन और एन और एन एटम में ब्रेक होके ये ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हुआ और ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होके ये कुछ कंपाउंड बनाता है। ठीक, अब इसने कुछ कंपाउंड बनाया तो जब रेन होती है, ठीक है, जब बारिश होती है तो बारिश के साथ ये नाइट्रिक के फॉर्म में सॉइल में मिक्स हो जाता है और सॉइल को ये अनरिच कर देता है। ठीक है, सो ये जो हम बोल सकते हैं कि लाइटनिंग के थ्रू भी, लाइटनिंग के थ्रू भी जो है Nitrogen Fixation होता है स्टूडेंट। ठीक है, सो स्टूडेंट अब हम देखते हैं Nitrogen Cycle के बारे में कुछ ब्रीफली डिस्कस करते हैं। सो Nitrogen Cycle होता क्या है? सो, जैसे हमने वाटर साइकिल में देखा था, वाटर साइकिल में क्या था कि वाटर का जो अमाउंट है वो अर्थ में जो है कांस्टेंट रहेगा, फिक्स्ड रहेगा। ठीक है, वैसे हमारा Nitrogen Cycle में होता है। साइकिल मीन्स क्या होता है, उसका यूज़ होना, then again further जो है रिप्लेनिश्ड हो जाना। ठीक है, Nitrogen Cycle जो है हमारे, नाइट्रोजन जो है हमारे अर्थ में जो है कांस्टेंट रहती है। ठीक, सो इसमें फर्स्ट है हम देखते हैं एटमॉस्फेयर है 78% ऑफ नाइट्रोजन। ठीक है, सो हमारे एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन है वो 78% है। ठीक है, और ऑक्सीजन जो है 21% अवेलेबल है और 1% जो है अदर गैसेस है, लाइक आपका कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, हीलियम हो गया, आर्गन हो गया। सो स्टूडेंट नेक्स्ट इसमें हमारा पॉइंट है certain bacteria and blue green algae are present in soil fix nitrogen from the atmosphere. ठीक है, अभी जैसे हमने प्रीवियसली डिस्कस किया था कि बैक्टीरिया, बैक्टीरिया कौन सा हमारा rhizobium bacteria एंड कुछ जो है ब्लू ग्रीन अलगी। ठीक है, जो ये rhizobium bacteria जो है लिगुमिनस प्लांट्स के नोट न्यूड्यूल्स में प्रेजेंट होता है और वो हेल्प करता है हमारा Nitrogen Fixation में। ठीक है, अब Nitrogen Fixation करने के बाद वो क्या करता है, Nitrogen Fixation करने के बाद वो जो है उसको कुछ यूजेबल कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, यूजेबल कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर।
सो स्टूडेंट, इसके बाद जब ये Plant Protein बना, ठीक है, अब इस Plant Protein को अगर हम ह्यूमन बींग्स खाएंगे या फिर एनिमल्स खाएंगे तो ये Plant Protein जो है हमें मिल जाएगा, ठीक है। Animals feeding on the plants and get the proteins, ठीक है। अब ये प्रोटीन्स क्या करा, अब इस प्रोटीन्स का हमने क्या किया, ये प्रोटीन अगर हम खाते हैं या फिर एनिमल्स खाते हैं तो इसका प्रोटीन जो है हमें मिल गया, ठीक है। तभी डॉक्टर्स बोलते हैं जिसकी बॉडी में प्रोटीन्स की कमी होती है उसको ज़्यादातर दाल और पल्सेस खाने चाहिए, क्योंकि ये जो है हमें लेग्यूमिनस प्लांट्स के नोट न्यूड्यूल्स में मिलता है और वहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, हमारा राइबोसोम प्रेजेंट होता है जो फिक्सेशन करता है नाइट्रोजन को, ठीक है। और अब यहाँ तक हुआ हमारी आधी कहानी। अब क्या होगा, Nitrogen Cycle जो है, नाइट्रोजन कैसे रिसाइकिल होगा, अब हम वो देखते हैं। अब जब ये प्लांट्स और एनिमल जो है डाई हो जाएंगे, मर जाएंगे, ठीक है, तो जब ये मर जाते हैं तो उसमें काफ़ी सारे Microorganisms अटैक करते हैं, ठीक। अब ये Microorganisms क्या करते हैं, सो अब ये जो अब ये क्या करते हैं, जब इसमें जो है Microorganisms अटैक करेंगे, जो प्लांट्स और एनिमल डेड हुए हैं, तो वो क्या करेंगे, Microorganisms जो नाइट्रोजन वेस्ट है उसमें से वो नि, वो निकल जाएगा और वो जो है सॉइल में मिक्स हो जाएगा, और सॉइल में मिक्स हो गया, सॉइल से वो प्लांट्स में जा चला गया, वो अगेन जो है रिसाइकिल हो गया, ठीक है। अब यहाँ तो हुआ कि भाई प्लांट्स और एनिमल जब डाई हुए तो उसमें Microorganisms अटैक हुआ और उससे जो है नाइट्रोजन वेस्ट जो है सॉइल में गया, उसके थ्रू जो प्लांट्स में जाके रिसाइकिल हो गया, ठीक है। बट ठीक है, बट क्या होता है, कुछ जो है बैक्टीरिया ऐसे भी होते हैं जो डायरेक्टली जो है नाइट्रोजन इसको कन्वर्ट कर देते हैं हमारा N2 पे, ठीक है। N2 क्या है हमारा, एक गैस है, नाइट्रोजन गैस है, जो डायरेक्टली जो है डायरेक्टली जो है एटमॉस्फेयर में चला जाता है, ठीक है। डायरेक्टली जो है एटमॉस्फेयर में चला गया, जिससे वजह से क्या हो गया, percentage of nitrogen in the atmosphere constant. इसके वजह से जो हमारा जो नाइट्रोजन जो ऑल ओवर हमारे अर्थ में प्रेजेंट था वो जो है उतना ही परसेंट रहा, ठीक।
सो स्टूडेंट I hope कि आपको ये ऑल ओवर Nitrogen Cycle समझ में आई होगी, ठीक है। अब इसको जो है हम ग्राम, इसको जो है हम डायग्राम फॉर्म में समझते हैं, ठीक है student. So so student atmospheric nitrogen, atmospheric nitrogen हमें कितना मिलता है, हमारा 78% होता है नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में, जो लाइटनिंग के थ्रू और कुछ bacteria and blue green algae के थ्रू जो है फिक्सेशन होता है, ठीक है। उसके बाद ही फिक्सेशन होने के बाद ये जो है कुछ कंपाउंड में कन्वर्ट कर देता है, नाइट्रोजन एंड नाइट्रोजन कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। कन्वर्ट होने के बाद ये डायरेक्टली जो है कम किसके साथ मिक्सअप हो जाता है, हमारा सॉइल्स के साथ मिक्सअप हो जाता है।
ठीक है। अभी कंपाउंड्स जो है हमारे सॉइल में आ गए। अब सॉइल से ये कौन इंटेक कर लेता है, प्लांट्स ले लेता है। और प्लांट्स जब इसको लेता है इस कंपाउंड को, तो वो क्या करता है, कुछ Plant Protein में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। अब इस Plant Protein को कौन खाता है, हम लोग खाते हैं या फिर एनिमल्स खाते हैं, ठीक है। So animals eat the plant. तो अब जो है प्लांट्स का जो प्रोटीन है किस में आ गया, ये हमारा एनिमल्स में आ गया, ठीक है। अब ये जो एनिमल्स डाई हो जाएंगे, ठीक है, जब ये एनिमल्स डाई हो जाएंगे तो उसमें क्या होगा, कुछ microorganisms अटैक करेंगे, ठीक है। Microorganisms जो अटैक करेंगे वो क्या करेंगे, नाइट्रोजन वेस्ट को, नाइट्रोजन वेस्ट में इसको कन्वर्ट कर देंगे, जो अगेन जो है फर्दर जो है हमारा सॉइल के साथ जो है मिक्सअप होके अगेन वो यूज़ हो जाएगा, ठीक है। बट कुछ microorganisms ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली जो है, ठीक है, कुछ microorganisms ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली इसे एन टू में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। और एन टू क्या है, हमारी गैस है जो डायरेक्टली जो है एटमॉस्फेयर के साथ मिल जाती हैं, ठीक है। सो गाइस आई होप कि आपको ये ऑल ओवर Nitrogen Cycle समझ में आई होगी, ठीक है। So guys so guys I hope कि आपको ये Nitrogen Cycle समझ में आई होगा। So guys thank you so much for watching my video. अगर आपको ये मेरी video पसंद आती है आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे अपनी फ्रेंड सर्कल को फॉरवर्ड कीजिए। बट अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसको अभी भी इसमें डाउट है सो वो मुझे कमेंट करके बता सकता है, ठीक है student. Thank you so much.